Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Lavi Priya. So कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं। सो, मैं आपको आज एक हैक बताती हूँ। इसके लिए हमने मेल्टेड घी ले लेना है, जो हमारे घी में, जो हमारे घर में घी होता है उसको मेल्ट करके उसको ले लेना है। देन उसमें हम आइस क्यूब डालेंगे और उसको अच्छे से हम मिक्स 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 करते जाएंगे। सो, आपने ऐसे ही मिक्स मिक्स करते जाना है आइस क्यूब डाल के अच्छे से इसको। सो, मेरे पास वीडियो बनाने के लिए कोई नहीं था तो <laughs> मैंने खुद से ही एक हाथ से फ़ोन पकड़ा था और एक हाथ से मैं इसको मेल्ट कर रही थी, तो ये अच्छे से नहीं हो रहा था। सो, आप इसको अच्छे से ऐसे ही मिक्स मिक्स करते जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये जो भी हमारा घी था ये बिल्कुल ऐसा हो जाएगा। और आपको पता ही ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा बटर। बहुत ही अच्छा हैक है ये, बहुत ही स्मूथ बटर बनता है और ये बहुत ही बढ़िया लगता है। इसमें आप थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं। बना जब आप इसको मिक्स करना है तब इसमें आप थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो आप बिल्कुल ही अच्छा बटर घर पे ही बना लेंगे। आपको मार्केट से ले आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसको आपके ऐसे ही मिक्स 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 करते जाना है। सो आप ऐसे ही इसको मिक्स मिक्स करते जाएं और आप देखेंगे कि बिल्कुल ही आपके चम्मच में लग जाएगा। जिस चीज़ से भी आप इसको मिक्स करेंगे उसमें लग जाएगा। उसके बाद से हमने जो भी आइस क्यूब डाली थी उसको सारा हम निकाल लेंगे। इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी भी रहेगा, उसको भी हमने निकाल लेना है अच्छे से। और आप देखेंगे कि आपका बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा बटर घर पे बन गया। आपको मार्केट से ले आने की ज़रूरत ही नहीं है। आप इसको चाहें तो स्टोर करके रख सकते हैं, कितने भी दिनों के लिए आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। और आप इसको ब्रेड पे या फिर किसी चीज़ पे, रोटी पे, ब्रेड पे लगा के इस बटर को आप खा सकते हैं। और ये बिल्कुल ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल जैसे मार्केट का बटर होता है, अमूल बटर वगैरह जो हम ले आते हैं, ये बिल्कुल वैसा लगता है। अगर आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसको मिक्स करेंगे तो ये बिल्कुल ही अमूल बटर की तरह लगेगा। अगर आप इसमें नमक नहीं डालना चाहते हैं फिर भी अच्छी बात है, आप भी कोई भी ब्रेड ले उसके ऊपर अच्छे से इसको बिल्कुल अच्छे से लगा लें, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। सो आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये हैक आप लोग को पता था पहले से, अगर नहीं पता था तो भी कमेंट करिएगा, अगर पता था तो भी कमेंट करिएगा। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करा करिए आप लोग।